Hello everyone, welcome into smart study. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं cylinder का टॉपिक, जिसके हम formulas आपको बताएंगे। इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कर लेना। चलो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक राइट सर्कुलर cylinder, ठीक है, जिसको हम ठोस बेलन भी बोलते हैं। पहले हम यहाँ पर एक बेलन ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। जो बेलन होता है वो क्या होता है, ऊपर से और नीचे से सर्कुलर होता है, ठीक है। यहाँ पर इसकी क्या होती है, ये होती है रेडियस, क्योंकि सर्कल है, जो सर्कल की यहाँ से रेडियस, ये पूरा डायमीटर है, तो ये क्या है, रेडियस, ठीक है। और ये यहाँ से यहाँ तक ये क्या होती है, ये होती है हाइट, ठीक है। अब हमें इसका क्या निकालना है, हमें इसका पूछे volume. अगर हमें volume निकालना है बेलन का, cylinder का, तो volume कैसे निकालते हैं? देखो, volume को हम बोलते हैं आयतन, मीन्स इसकी कैपेसिटी। तो पहले हमें इसका देखना बेस क्या है, बेस का एरिया निकाल लो। तो बेस क्या है इसका, इसका बेस है सर्कल, सर्कुलर, तो सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, और इसकी मल्टीप्लाई कर दो हाइट के साथ, तो आयतन कितना आ जाएगा इसका, इसका volume कितना आ जाएगा, पाई आर स्क्वायर एच। ये तो हो गया हमारा volume. अब हमें निकालना क्या है इसका, curved surface area. क्या निकालना है, curved surface area, जिसको हम क्या बोलते हैं, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। हिंदी में क्या बोलते हैं, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब ये देखो कैसे निकलेगा। Curved surface area में हमें सिर्फ बाहर बाहर की बाउंड्री लेनी है, हमें टॉप और बॉटम नहीं लेना होता कर्व्ड में, सिर्फ बाहर की बाउंड्री। तो बाहर की बाउंड्री, उसके लिए हमें क्या करना है, जो सर्कल है ना उसका सरकमफ्रेंस कितना होता है, टू पाई आर, और साथ में मल्टीप्लाई कर दो इसकी हाइट के साथ, तो कितना आ जाएगा, टू पाई आर एच। ये क्या हो गया इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, या फिर इसको बोलते हैं curved surface area, ठीक है। और थर्ड क्या है इसमें, total surface area. क्या है इसका, जो total surface area है वो क्या होता है, इसको क्या बोलते हैं, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कैसे निकलता है, इसके लिए क्या करना है आपको, जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो तो हमारा है ही टू पाई आर एच, इसके अंदर हमें क्या चीज ऐड करनी है, टॉप और बॉटम, ठीक है। क्या है टॉप और बॉटम में, सर्कल है, और सर्कल का एरिया कितना होता है, पाई आर स्क्वायर। अब पाई आर स्क्वायर ये वाला और पाई आर स्क्वायर ऊपर से कितना हो गया, टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो यहां से कॉमन क्या आएगा, टू पाई और आर कॉमन आ रहा है ना, तो यहाँ बच गया आर, यहाँ बच गया एच, तो two pi r into r plus h, तो ये क्या बन गया, total surface area हो गया ठोस बेलन का, राइट सर्कुलर cylinder का। होप करते हैं यहाँ तक आपको अच्छे से समझ आया होगा। अभी हम स्टार्ट करते हैं hollow cylinder, ठीक है। hollow cylinder क्या होता है, इसका एक एग्जांपल हम आपको बताते हैं। जैसे कि पाइप है, ठीक है, जिसके ऊपर से कोई चीज डाल लें, नीचे से हम निकाल सके, होलो, होलो मीन्स खाली, ठीक है। तो hollow cylinder की अभी हम बात करेंगे।
ठीक है, तो होलो cylinder में देखो क्या होता है। अगर हमसे पूछे कि होलो cylinder का जो volume है, होलो cylinder का volume कितना होता है, वो पाई आर स्क्वायर एच ही होता है। यहाँ पर पहले हम बना लेते हैं, सबसे पहले हमने एक cylinder बना लिया। अब होलो cylinder में क्या होता है, कुछ ऐसा होता है, ठीक है, इसमें दो रेडियस होती है, ठीक है। तो ये वाली रेडियस को हम बोलते हैं स्मॉल are और इसको हम नोटेशन, नोटेट करते हैं आर से, ठीक है। छोटे वाले की रेडियस स्मॉल आर है और बड़े वाले की क्या है, कैपिटल आर है। तो इसका volume तो हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच। लेकिन अगर आपसे पूछे कि इसकी जो ये cylinder है इसको बनाने में कितनी धातु लगी है, ठीक है, जो बनाने में धातु कितनी लगी है उसको बताना है, तो वो कैसे करेंगे हम। देखो बनाने में ये वाला पोर्शन बताना है ना हमें सारा, ये वाला पोर्शन, तो इसके लिए हमें क्या करना है, जो बड़े वाले cylinder का volume है क्या होगा, पाई आर स्क्वायर एच, क्योंकि बड़े वाले की तो क्या है रेडियस कैपिटल आर है ना, उसमें से माइनस कर देंगे ये वाला cylinder का volume कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर एच। तो यहाँ से कॉमन क्या आएगा, pi H into R square minus R square ही हुआ ना। तो अगर पूछे इसका volume क्या है तो इसका volume क्या होगा, पाई आर स्क्वायर एच। और अगर पूछे कि इसको बनाने में धातु कितनी यूज होगी तो उसके लिए क्या formula है, पाई आर स्क्वायर माइनस ये वाला आर स्क्वायर, क्योंकि ये बड़े वाला जो cylinder है और ये छोटे वाला cylinder है। अब बात है इसका curved surface area, ठीक है। अब इसका curved surface area क्या होता है, देखो पहले आपको जो ठोस बेलन था उसका कितना था curved surface area, two pi R H, ठीक है। अभी हमने किसका बताना है, ठोस, जो होलो cylinder है उसका बताना है। देखो इसका होता है two pi R into R minus R, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका, two pi R minus capital R minus small R. Capital R यहाँ पर क्या है, कैपिटल आर है जो बड़े वाला है, ये वाला cylinder, और ये वाला क्या है, छोटे वाला क्या है, स्मॉल are छोटे वाले cylinder की है, ठीक है। अभी आप बने रहिए हमारे साथ, नेक्स्ट वीडियो में इसको पूरा करवाते हैं।